नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। बहुत बार ऐसा होता है कि हम कुछ bread की recipe बनाते हैं और उसके जो साइड्स होते हैं या कॉर्नर्स होते हैं वो ऐसे ही रह जाते हैं। तो आज चलिए वही leftover bread के जो कॉर्नर्स है उससे हम गार्लिक लॉलीपॉप्स बनाएंगे, जो कि बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार होते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो आप उसे लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हम सबसे पहले गार्लिक बटर बनाएंगे। उसके लिए हमने लहसुन की कलियां ली है, ये हमने पाँच छः कलियां ली है। इसको हम ग्रेट कर लेंगे ग्रेटर की हेल्प से। तो ग्रेटर का जो एकदम बारीक वाला पोर्शन होता है उसी से हमें ग्रेट करना है। ये बहुत आसानी से ग्रेट हो जाता है। तो देखिए लहसुन हमारा ग्रेट होके रेडी हो गया है। अब एक बोल में हम बटर लेंगे। हम दो टेबलस्पून हम बटर लेंगे। हमने यहाँ पे अमूल बटर का इस्तेमाल किया है। अब इसमें हम जो लहसुन हमने ग्रेट किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे पिसी हुई शक्कर। ये वन फोर टीस्पून हमने लिया है। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। शक्कर से इसका जायका और भी बढ़ जाएगा। तो इस तरह से अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए bread के लेफ्ट ओवर्स हैं। Bread का जो बीच का जो पोर्शन है उसका मैंने कोई recipe में यूज़ कर लिया था, तो ये bread के जो साइड या कॉर्नर्स है ये रह गए थे। तो मैंने सोचा चलो कुछ ना कुछ इसका भी कुछ बनाया जाए। तो चलिए आज हम बनाएंगे इसी का गार्लिक लॉलीपॉप्स। तो ये जो bread के जो कॉर्नर्स है उसको हम एक बड़े बोल में डाल देंगे और इसको हम गरम करेंगे माइक्रोवेव में। तो उससे पहले हम उसमें food रैप जो होता है प्लास्टिक वाला वो हम उसमें लगा देंगे और इसको माइक्रोवेव में हम इसको गर्म करेंगे सिर्फ थर्टी सेकेंड, उससे ज़्यादा नहीं, ताकि ये कॉर्नर्स जो है वो सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए थर्टी सेकेंड्स हो गए हैं। चलिए अब इसको हम खोल लेते हैं। तो हमारे ये कॉर्नर्स है वो सॉफ्ट हो गए हैं। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप तवे पे भी गर्म कर सकते हैं। तो तवा गर्म करके आप तुरंत गैस बंद कर दें और ये जो पोर्शन है, ये जो लेफ्ट ओवर्स रख देंगे उसके ऊपर, उसको तुरंत ही पलट देंगे, नहीं तो इसके कॉर्नर्स हार्ड हो जाएंगे। तो इसको तुरंत हम निकाल लेंगे। अगर माइक्रोवेव से करेंगे तो वो सबसे बेस्ट रहेगा। तो देखिए अब ये इसका एक जो कॉर्नर है उसको हम तोड़ लेंगे हाथों से और उसको धीरे-धीरे हम रोल कर लेंगे, क्योंकि bread हमारा इसका कॉर्नर जो है वो सॉफ्ट हो चुका है तो बहुत आसानी से ये रोल हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से धीरे-धीरे हम घुमाते हुए इसका हम रोल बना लेंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे, स्कीवर लेंगे। एक स्कीवर के मदद से इसको हम lollipop का शेप देंगे। तो इस तरह से हम स्कीवर को है वो हम अंदर डाल देंगे ताकि ये हमारा जो रोल है वो खुले नहीं। देखिए बहुत आसानी से ही घुस जाता है, ये lollipop हमारा बनके तैयार हो गया है। इसी तरह दूसरा वाला जो पार्ट है उसी का भी हम इसी तरह से रोल बना लेंगे कॉर्नर का, और स्कीवर को इसी तरह से हम डालेंगे ताकि ये रोल जो खुले नहीं और अच्छे से lollipop हमारा तैयार हो जाए। तो ये देखिए ये lollipop हमारा बल बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम आज तवे पे बनाएंगे। तो इस पहले हम बटर लगा देंगे जो हमने गार्लिक बटर बनाया था, और bread को हम इस पर रख के सेकेंगे। फ्लेम जो है हम लो ही रखेंगे। अगर माइक्रोवेव में आप बना रहे हो तो उसको माइक्रो ग्रिल में आप उसको थ्री मिनट्स के लिए आप उसको बेक कर लें, और नहीं तो कन्वेंशन में 180 डिग्री में आप इसको छः सात मिनट के लिए बेक कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हम ब्रश से बटर को लगा लिया है हमने, इस तरह से लगा लेंगे हम और इसको हम पलट लेंगे। दोनों साइड से हम बटर लगाएंगे और उनको पलट लेंगे। दोनों साइड से हम अच्छे से उसको सेक लेंगे ताकि बाहर से थोड़ा क्रिस्पी हो जाए और अंदर से सॉफ्ट रहे। तो इस तरह से देखिए हम बटर लगा देंगे। तो देखिए ये दोनों साइड से हमारे सिक चुके हैं। तो चलिए अब इसको हम हमारे सर्विंग डिश में निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम बाकी के जो लॉलीपॉप्स है इसी तरह से उसको हम सेक लेंगे। तो ये देखिए हमारे गार्लिक के जो Bread Lollipops है बनकर बिल्कुल तैयार हो गए। इसको बनाना बहुत ही easy है, बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हैं। बच्चों का तो ये फेवरेट ही है। तो आप इसे ज़रूर बनाएं और हमें भी बताएं कि आपको ये कैसा लगा।